अधनिय स्वाबती जी आपने वक्ताओं के लिए काफी सिमाय बांदी है मेरी कोशिश रहेगी उन सिमाओं का पालन करते हुए अपनी भावनाओं को भीवेक्त करो बच्छ हमारी हाँ विजाईस हमार हमको है है जा रहे हैं साथी लेकिन जैसे बंगाली में कहते हैं आमी आश्ची या गुजराती में कहते हैं आव जो कम अगें वैसे कहते तो बाई बाई लेकिन कहते हैं कम अगें तो एक प्रकारत है हम तो यह ही चाहेंगे काम अगें ताकि जैसा सभापती जी ने कहा कि इतने इतने अनुभाव दिन के साथ जुड़े हुए हैं पाटम, चाटम, तइंतम, इतने समाई से यानि एक बहुत बड़ी मात्रा में अनुभाव का संपूट हमारे इन सभी महानुभाव के पास है और कभी-कभी ज्ञान से ज़्यादा अनुभव की ताकत होती है अकडेमिक नालेज की कभी-कभी बहुत सीमाई होती है उस सेमिनार में काम आता है लेकिन अनुभव से जो प्राप्त हुआ होता है उसमें समस्याओं के समाधान के लिए सरल उपाए होते है उसमें नयापन के लिए अनुभव का मिश्रण होने के कारण गल्तिया कम से कम होती है और इस अर्थ में अनुभव का अपना एक बहुत बड़ा महत्व होता है और जब ऐसे अनुभवी साथी सदन से जाते है तो बहुत बड़ी कमी सदन को होती है राष्ट को होती है आने वाली पीडियों के लिए जो दिरने होने वाले हैं उसमें कुछ कमी रह जाती है और इसलिए जब अनुभवी लोग जाते हैं उनके लिए हम बहुत कहा जाएगा लेकिन जब अनुभवी नहीं यहां है तक जो है उनकी जिम्मेबारी जरा और बढ़ जाती है वो जो अनुभव की गाता यहां छोड़ के गए हैं जो बाकी हां रहने वाले हैं उनको उसको आगे बढ़ाना होती है और जब वो आगे बढ़ाते हैं तो सदन की ताकत को कभी कमी महसूस नहीं होती है और मुझे मिस्वास है कि आप जो साथी आज बिदाय लेने वाले हैं उनसे हम जो सभी सिखे हैं आज हम भी संकल्ब करें उसमें से जो भी उत्तम है जो स्रेश्ट हैं उसको हम आगे बढ़ाने में इस सदन की पवित्र जगा का जरूर हम उप्योग करेंगे और ताकि देश को समरुद्ध में बहुत काम आएगा है एक लंगा समय हम इस चार दिवारों के बीच में बिताते हैं हिंदुस्तान के हर कोनी की भावना वो कहां प्रतिमिम अभीव्यक्ति बेदना उमंग सब कुछ यहां पर एक प्रभा बहता रहता है और उस प्रभा को हम भी अनुभाव करते रहते हैं लेकिन कभी हमको लगता हुआ कि मैंने इस सदन में बहुत कुछ कॉंटिबूट किया है बहुत सचा ही है लेकिन साथ साथ इस सदन ने भी हमारे जीवन में बहुत कुछ कॉंटिबूट किया है हम सदन को दे करके जाते है उसे ज़्यादा सदन से लेकर के जाते हैं क्योंकि भारत की बिवित्यताउं से भरी हुई सामाजिक व्यवस्थाओं से अनेक प्रकार के उताव चड्धाव वाली बवस्ताव से निकली हुई चीजे, उसको हम प्रति दिन अनुभव करते हैं अर इसलिए वाज यही कहूँगा कि भले हम इन चार दिवारों से निकल रहे हैं, लेकिन इस अनुभव को राष्ट के सरवत्तम हिद के लिए चारों दिशाओं में ले जाए चारों दिवारों में पाया हुआ चारों दिशाओं में ले जाए यह हम सब का संकल्फ रहे और हमारी ये भी कोशिश रहे कि सदन मैं अपने कालखंड में जो महतोपूर्ण चीजे हमने कॉंट्रिबूट किये हैं कि जिसने देश को शेप दिया देश की दिशा को मोड़ा है मैं चाहूंगा उन स्मृतियों को आप कहीं न कहीं शब्दबर्द करें कहीं कहीं लिखें ताकि कभी न कभी वो आने वाली प्वीडियों को रेफरेंस के रुप में काम आएगी कहीं पर भी हम बैठे हो यहां हो य इसने देश को दिशा दिने में बहुत बड़ी भूमी का अधा कि इसको अगर हम संग्रहित करेंगे मैं समझता हूँ कि ऐसा मुल्यवान खाजाना हमारे पास काम आएगा जो आने वाले लोकों के लिए काम आ सकता है यानि एक इंस्टिटुस्लाइज विवस्ता के तहर उसका उपयोग हो सकता उसी प्रकार से मैं यह भी चाहूंगा कि आजहादी के अमरत महोत सब्सक्राइज आजहादी के 75 साल हुई है हमारे महापुरुशों ने देश के लिए बहुत कुछ दिया अब देनी की जिम्मेवारी हमारी है हम यहां से उस भाव को लेकर के क्योंकि अब समय ज्यादा होगा हमारे पास जब यहां से जा रहे हैं तो सभापते जी का बंधन भी नहीं होगा तो आप बड़े खुले मद से एक बड़े मंच पर जा करके आज हादी के अमृत महोत सब्सक्राइज इस महामुले पर्व को माज्यम बना करके आने वाली पीडियों को कैसे प्रेविद कर सकते हैं उसमें अगर आपका योगदान रहेगा मैं समयता हूँ देश को बहुत बड़ी ताकत मिलेगी बहुत बड़ा लाब मिलेगा मैं सभी साथियों को मैं इंडिविजिल उलेख नहीं कर रहा हूँ भभापती जी ने कहा है कि व्यक्ति गद मिले तो कह देना तो मैं व्यक्ति गद जुरू कोशिश करूंगा आप सबको अपने अच्छे उच्छी बाते बताऊंगा आपकी जो अच्छी बाते हैं उसको प्रैजिरू नोटिस करता हूँ मैं फिर एक बार आप सबको बहुत बहुत शुक्त कामने देता हूँ धन्यवाद धन्यवाद प्रदान मंत्री जी श्री तो प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी को